यह अभी जो हूँ मैं बाग में हूँ बाग एच दैस के लगबग देड़ दो किलो मिटर है और इस तरह की जो बॉडियां है यह यह पुराने टाइम की बॉडिया है इनमें जो प्रानी कला से यह जो पत्थर है पत्थर को ट्राश-त्राश के चीज बनाई गया है यह एक ही पथर का इसमें बीम पड़ा हुआ है एक ही पथर है यहां से लेकर और यहां तक और इसके निच्छे देखे यह जो इसको पीलर है पीलर भी पत्थर के हैं यह दोनों के लिद पथर यह और अंदर भी किसारी दिवारे जाटे पत्थर की और अंदर के इसके स्टेप्स हैं वो भी सारे पथर चेहीं पे कोई समेंट नहीं लगा हुआ है और यह देखो कितना सुन्दर यहां आउटलेट बना इसको पानी निकाला हुआ है और सेकेंड आउटलेट जो है वो यहां पे है और यहां से है पत्थर फिंखादाओे यह एक पत्थर का भीम जो है वह एक ही पत्थर का पड़ा हुआ है इस पर और यह जो ऊपर का पत्थर का बना हुआ है इस पर पत्तर का बना हुआ है के पुराणी देखिएक तर के सब्सक्राइब पाणी यह देखे और उपर यह चखी एँ और पानी शुद्ध होता है ह Bruno भी पाणी बौडि से रहा है राह लेकिन बाट सुरम फ्ल फॉसे फिर भी खुरत है बोडी बना दियो रना इने का सिव विए से मारी डौटि से पत्थर की है सारी बाग नामे गाउं का इसका और यहां यह बोड़ी है एसी दो तीन बोड़ियां बताई है एक तो है चंदैस में और एक कालवारी बोड़ी है और आस पास कौन सी है जो इसी तरह की उससे बनी हुई है यह बाग तो यही है ना पट्टा में क्या है इस हारी जो है यह मतलब बिदरुता इलाके में जो सरका घाट में है यह इस तरह की बोड़ियां है राजाओं महराजाओं के समय की यह कारीगरी देखिया आप कारीगरी आज भी वैसी है और पानी के स्रोत भी बिल्कुल सही है आपकी सेटाओं में राजे लिव रखियां गार्ण नाज द आप जैपकी स्टेश लाजे से बीज़ता व्याओं नहीं तो आप और श्याँ सेटाओं देखियां जबेटेटीगे लिजेन के सब्सक्राइब देंग प्रच्छार दरीन देखियां प्रेट डियां ट्यां डिल्